Discover currently not indexed ये एरर आप अपने Google Search Console के ऊपर कभी ना कभी ज़रूर देखे होंगे। आप में से जितने भी लोग बिगिनर हैं और Blogger वेबसाइट बनाए हैं, उसके ऊपर कभी ना कभी ये एरर आपको Google Search Console के ऊपर दिखने को मिल सकते हैं। आज इस टॉपिक को पूरी तरीके से हम लोग कवर करने वाले हैं, क्योंकि ज़्यादातर केस में हमारे जितने भी व्यूअर्स है, उनमें से ज़्यादातर लोगों को ये प्रॉब्लम आते रहते हैं, क्योंकि वो लोग सर्च करते हैं। और PC Grabber जो चैनल है, इसके ऊपर हम अपने आठ साल के यूट्यूब और ब्लॉगिंग एक्सपीरियंस को एज it is share करते हैं। और आप लोगों के प्यार और सपोर्ट से हम लोग टू के कंप्लीट कर चुके हैं। हमारा नेक्स्ट गोल है फाइव के और फाइव के होते होते हम आपको बहुत सारा चीज एज it is reveal कर देंगे, जितने भी चीज हमने एक्सपीरियंस किए हैं। तो मैं आपको प्रेफर करूंगा PC Grabber के ये जो A to Z website making वाला प्लेलिस्ट है और ये जो यूट्यूब एसईओ सेटिंग वाला प्लेलिस्ट है। अगर आप Blogger हैं, जीरो से शुरुआत कर रहे हैं और अगर आप यूट्यूबर हैं, जीरो से शुरुआत कर रहे हैं, तो आपके लिए ये एक अनोखा चैनल होगा। साथ ही साथ हम यहाँ पे photo editing, video editing, AdSense के बारे में, ब्लॉगिंग में जितने एरर आते हैं, यूट्यूब पे जितने एरर आते हैं, कंप्यूटर के सेटिंग सॉफ्टवेयर के बारे में सारे चीज बताते हैं। लेकिन मुझे एक चीज बुरा लगता है। देखिए भाई, मैं आपको यहाँ पर आपके सामने ऑन स्क्रीन दिखा देता हूँ। आप लोगों में से जितने भी लोग सब्सक्राइब करते हैं वो बस थर्टी परसेंट बेल नोटिफिकेशन को ऑन करते हैं और ट्वेंटी परसेंट लोग बस सब्सक्राइब करते हैं लेकिन नोटिफिकेशन को ऑन नहीं करते हैं। मतलब सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पे दबाना है। और उससे भी दुख तब होते हैं जब मैं देखता हूँ 75% लोग हमारे वीडियो देखते हैं, उनमें से बस 24% लोग सब्सक्राइब करते हैं। तो आप अगर वीडियो देख रहे हैं, हमें मोटिव करने के लिए सब्सक्राइब करें ताकि हम भी आपके लिए जेन्युइन कंटेंट बना पाए। सच कहूँ तो अगर आप हमारे रेगुलर व्यूअर हैं तो आपको ये पता होगा कि आप बिगिनर अगर है, जीरो से शुरुआत कर रहे हैं, तो आपके लिए PC Grabber एक अनोखा चैनल होने वाले हैं। तो आज की टॉपिक है डिस्कवर करंटली not indexed. अगर आपके Google Search Console के ऊपर कुछ ऐसे एरर आपको दिखने को मिलते हैं, आज की तारीख में कंपटीशन इतना ज्यादा बढ़ चुके हैं कि आप लोगों को एरर भी बहुत सारा दिखने के लिए मिल जाएंगे, लेकिन उस एरर को फिक्स करने से पहले वो एरर आखिरकार क्यों आ रहे हैं, वो एरर क्या करने से फिक्स होगा, ये सारे चीज के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं डिस्कवर करंटली not indexed. ये जो एरर है ये इसका मतलब क्या है, आखिरकार इसका मीनिंग क्या है। देखिए भाई, सीधा साधा मतलब है, डिस्कवर का मतलब ये है Google जो है आपके पेज को, मतलब आपने जो पेज के ऊपर ये एरर आ रहे हैं वो पेज को Google ने देख ली है और Google को आपके पेज के बारे में पता है, मतलब Google ने आपके पेज को आविष्कार की है। देखिए भाई, अगर मैं आपको दिखाऊं हमारे Search Console के ऊपर ऐसा एरर तो नहीं है डिस्कवर करंटली not index, लेकिन अलग एरर है। इसके बारे में हमने पहले बताया था, duplicate without user selected canonical tag. ये जो एरर है ये जैसे कि मैंने आपको बताया था ये फिक्स पे लगाया था और ये फिक्स भी हो चुका है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जीरो है। अब ये वीडियो ध्यान से देखो, आपका अगर डिस्कवर करंटली not index वाला एरर आ रहे हैं वो भी ऐसे ही फिक्स हो जाएंगे। तो देखो भाई, आपको इतना तो पता लग चुका है डिस्कवर करंटली not indexed इसका मतलब क्या है। Google को बेसिकली आपके पेजेस के बारे में पता चल चुके हैं, चाहे वो किसी थर्ड पार्टी जरिए से हो, चाहे Google का क्राउलर दूसरे किसी पोस्ट के ऊपर गए थे उसको क्राउल करने के लिए उस टाइम पे आपको वो पेज दिखने को मिले जिसके ऊपर आपको डिस्कवर करंटली नॉट इंडेक्स वाला एरर आ रहा है। और जो Google का मोबाइल बॉट है या फिर डेस्कटॉप बॉट है, वो बस आपके पेज को देखे हैं, उसको पता लग चुका है पेज के बारे में, मतलब उसने बस डिस्कवर किए हैं लेकिन उसको इंडेक्स नहीं किया। अब क्यों नहीं किया इसके बारे में बात करते हैं। देखिए भाई, अगर आपको लग रहा है मैं आपको बस बातें ही बता रहा हूँ लेकिन कोई काम नहीं कर रहा हूँ, तो अगर आप ये सारे चीज नहीं समझोगे, मैं आपको लिख कर दे सकता हूँ, आप इसको सॉल्व भी नहीं कर पाओगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, Google को किसी भी तरीके से, चाहे वो हो सकते हैं आपने कोई लिंक को सोशल मीडिया के ऊपर शेयर किया था, तो उस टाइम Google को पता लग चुके हैं कि भाई ऐसा एक पोस्ट है। इसका मतलब ये है डिस्कवर करना और index करना अलग बात है। index वो होते हैं डिस्कवर के बाद Google के क्राउलर जाते हैं उस पेज के ऊपर, उसके बाद वो जाने के बाद वो चेक करते हैं पेज सर्च रिजल्ट में दिखाना चाहिए या फिर नहीं। अगर उसको लगता है हाँ भाई सर्च रिजल्ट में दिखाना चाहिए, तो उसके बाद वो index करते हैं। तो बेसिकली आप बात करते हैं आपको क्या क्या चीज ध्यान रखना चाहिए ताकि आपकी ये एरर नहीं आए, अगर ये एरर आ चुके हैं वो फिक्स भी हो जाए। तो सबसे पहले आप लोग क्या कर सकते हो, मानो ये हमारा Blogger वेबसाइट है। अब ये जो दोनों पोस्ट एक और दो, ये जो दो पोस्ट है, मानो ये ऊपर वाला जो पोस्ट है इसके ऊपर एरर आ रहा है डिस्कवर करंटली नॉट इंडेक्स्ड, लेकिन ये जो पोस्ट है ये Google के ऊपर इंडेक्स्ड है। तो इस केस पर सबसे पहले आप क्या करोगे, ये जो पोस्ट है इसका लिंक को आप लोग कॉपी करोगे, जो index नहीं हो रहा है और जो इंडेक्स्ड है उसके ऊपर जाओगे, उसके ऊपर जाने के बाद कहीं पर भी इस लिंक को ऐसे करके आप लोग लिंक पेस्ट कर दोगे, जैसे कि हमने यहाँ पे दे दी है। अब जैसे गाइस आप लोग लिंक दे देते हो, उसके बाद अप्लाई के ऊपर क्लिक कर देना है, आपको अपडेट कर देना है। जैसे गाइस इसको अपडेट कर देते हैं, ये अगर इंडेक्स्ड हो चुका है Google के ऊपर, तो Google के जो क्राउलर है वो जब दोबारा इस पोस्ट के ऊपर आएंगे, तो जब ये एक एक करके क्राउल करने लग जाएंगे तो यहाँ पर आके ना वो रुक जाएंगे और यहाँ पर देखेंगे एक इंटरनल लिंक किया हुआ है और वो इस लिंक को पहले पढ़ेंगे कि ये कौन सा लिंक है, यहाँ पर क्या दिया हुआ है। तो जैसे ही वो पढ़ने जाएंगे तो Google के जो क्राउलर है वो इस पोस्ट को भी पढ़ेंगे, तो ज्यादा से ज्यादा चांस बढ़ जाते हैं कि इस पोस्ट को पढ़ने के बाद Google के जो क्राउलर है उसको लगे वो पोस्ट भी index Google के ऊपर होना चाहिए। इसे ही कहते हैं इंटरनल लिंकिंग। अब जब यूट्यूब के ऊपर वीडियो देखते हो वहां पे आपको बताए जाते हैं इंटरनल लिंकिंग करो, लेकिन बहुत सारा ऐसे नए दोस्त हैं जो ब्लॉगिंग के ऊपर नए हैं, उनको पता भी नहीं लगते इंटरनल लिंकिंग किसे कहते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, आपको करना ये है बेसिकली आपने जो पोस्ट बनाए थे अगर ये इंडेक्स्ड है तो इसके ऊपर इसका लिंक किसी भी तरीके से कहीं पर भी डालना है, और ध्यान रहे लिंक ज्यादा से ज्यादा एक या दो जगह पर डालो, उससे ज्यादा कभी नहीं होना चाहिए। उसके बाद आपको एक चीज करना है, मानो आपके इतने सारे पोस्ट है, इसके ऊपर तीन पोस्ट के ऊपर डिस्कवर करंटली नॉट इंडेक्स्ड वाला एरर आ रहा है, तो उस केस पर आप लोग क्या कर सकते हो, अपने Search Console के ऊपर जाओगे। जैसे गाइस आप लोग Search Console के ऊपर आते हो, यहाँ पे आपको दिखने के लिए मिल जाएंगे sitemap. अब sitemap के ऊपर यहाँ पे आना है, आपके केस में could not fetch अगर नहीं दिखा रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर सक्सेस दिखा रहे हैं तो आप लोग क्या करोगे, यहाँ पे क्लिक करना है। आपके sitemap को डिलीट करने की कोई जरूरत नहीं है, अब बस यहाँ से यहाँ तक कॉपी कर लो एंड sitemap के ऊपर दोबारा जाओ, यहाँ पर उसको डालो एंड सबमिट के ऊपर और एक बार क्लिक करो। जैसे गाइस आप लोग सबमिट के ऊपर क्लिक कर देते हो, यहाँ पर ये सबमिटेड हो जाएँगे। और ये सबमिट होने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे दिखाएँगे, आपके सामने ऐसे दिखाएँगे कि आपके पोस्ट यहाँ पर देखिए डिस्कवर पेज, जितने भी पेज डिस्कवर नहीं है वो दोबारा डिस्कवर होंगे एंड दोबारा Google के क्राउलर को Google के जो बॉट है वो बताएँगे इतने सारे पेजेस को हमने नए डिस्कवर की है, एक बार क्राउलर भाई अब जाओ इसको चेक करके आओ। तो क्राउलर जाएँगे एंड दोबारा वो indexed कर सकते हैं। अब ऐसा मैं क्यों बता रहा हूँ, इसका एक बहुत बड़ा रीजन हो सकते हैं। हो सकते हैं Google के जो क्राउलर हैं वो इस टाइम पे दूसरे किसी वेबसाइट को क्राउल करने में बिजी हैं, तो उस केस पर आपको डिस्कवर करंटली not index वाला एरर आ सकते हैं। अब अगर मैं ऐसे बताऊँगा तो ये गलत होगा, क्योंकि डिस्कवर करंटली not index जो एरर है वो बहुत सारा रीजन की वजह से आ सकते हैं। मैं कोशिश कर रहा हूँ हर एक रीजन को यहाँ पे कवर करने के लिए। अब उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हो, आपके पोस्ट के ऊपर आपको ध्यान देना है। इन सारे चीजों को फॉलो करने के बाद अगर आपके डिस्कवर करंटली not indexed वाला एरर फिक्स नहीं होते हैं तो आप लोग बेसिकली क्या करोगे, अपने पोस्ट का लिंक को आप लोग कॉपी करोगे, यहाँ से कॉपी कर लो एंड कॉपी करने के बाद आपको Google के ऊपर सर्च कर लेना है Google mobile friendly testing tool. जैसे ही सर्च कर लेते हैं सबसे पहला वाला वेबसाइट ये आ जाएँगे, इसके ऊपर जैसे क्लिक करोगे इस वेबसाइट के ऊपर आप लोग आ जाओगे। यहाँ पे आपको अपने वेबसाइट का जो पोस्ट है उस पोस्ट का लिंक यहाँ पे पेस्ट कर देना है एंड इसके बाद टेस्ट यूआरएल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे गाइस यहाँ पे टेस्टिंग लाइव यूआरएल आप लोग कर देते हैं, यहाँ पे आपको थोड़ा सा टाइम देना है। उसके बाद ये आपको तुरंत बता देंगे कि आपके पेज जो है वो Mobile-Friendly है, मोबाइल के ऊपर अच्छे तरीके से काम कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो बॉट टेस्टिंग लाइव टूल करते हैं, मतलब अभी अभी जो बॉट ने हमारे यूआरएल को टेस्ट किया, यही बॉट आपके क्राउल करने के टाइम पे आपके वेबसाइट के ऊपर जाते हैं। यहाँ पर देखिए क्राउल सक्सेसफुल ऑन सितंबर 12, यानी आज के तारीख में यहाँ पे इस टाइम पे क्राउल की गई है। अब यहाँ पे बता रहा है page is usable on mobile. तो बेसिकली आपको ऐसे टेस्ट कर लेना है, अगर आपके केस में कोई भी एरर आ रहे हैं तो आपको समझ जाना है कि आपके पोस्ट के ऊपर कमियाँ हैं। अब हमारे केस में कोई भी दिक्कत नहीं है, इसी वजह से ऐसे दिखा रहे हैं। अब डिस्कवर करंटली not indexed का मतलब मैंने आपको पहले ही बताया था, Google ने उसको देखा है, उसके बारे में पता की है, लेकिन उसको क्राउल नहीं किया। अगर क्राउल करने के बाद उनको लगते हैं कि भाई ये क्राउल हो चुके हैं लेकिन index नहीं है, उस केस पर आपको ये एरर आएँगे कि क्राउल करंटली not indexed और डिस्कवर करंटली not index का मतलब मैंने आपको बता दिया। अब आपको करना क्या है, अब Google के ऊपर जाओ एंड Google के ऊपर आपको सर्च कर लेना है। जैसे कि हमने सर्च किया वेबसाइट पोस्ट पिंग सेंड। अब यहाँ पे सर्च करने के बाद आपके सामने बहुत सारा ऐसे टूल आ जाएँगे जिसके ऊपर आप लोग जा सकते हैं एंड यहाँ पे कोई सा भी एक वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक यूआरएल देना है पोस्ट का। उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी सिलेक्ट करना है। अलग अलग वेबसाइट में अलग अलग इंटरफेस हो सकते हैं एंड यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे पिंग यूआरएल नाउ इसके ऊपर हमें सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे कि हम लोग यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, अब देखिए नीचे यहाँ पर रिजल्ट आपको दिखने के लिए मिल जाएँगे। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग हो जाएँगे, थोड़ा सा टाइम भी लगा सकते हैं, कुछ कुछ वेबसाइट में बहुत ही जल्दी हो सकते हैं। यहाँ पर एक एक करके हमें पिंग भेजा जा रहा है। तो बेसिकली पोस्ट के ऊपर जैसे आप ऐसे पिंग भेजते हैं और Google के क्राउलर जब आते हैं तो उनको जब लगते हैं कि इसके ऊपर हाई पिंग है तो उस टाइम पे ये क्राउल करने का चांस जो है वो बढ़ जाते हैं। अब उसी के साथ एक चीज के बारे में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपने Blogger वेबसाइट बनाए हैं तो जरूरी ये है कि आपके पोस्ट अगर सर्च रिजल्ट पे आना चाहते हैं और उसको जल्दी जल्दी index करवाना चाहते हैं कोई एरर के बगैर, तो आपको अपने Blogger वेबसाइट के ऊपर बैकलिंक बनाने पड़ेंगे। एक एक पोस्ट के ऊपर आपको बैकलिंक अच्छे तरीके से बनाने पड़ेंगे। आज की तारीख में बैकलिंक के ऊपर लोग उतना ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मैंने अपने आठ साल के जर्नी के ऊपर देखे हैं, जिस पोस्ट के ऊपर बैकलिंक अच्छा खासा है उसके ऊपर व्यूज भी अच्छा खासा आते हैं। तो जेन्युइन अथॉरिटी वाला बैकलिंक यानी जो जेन्युइन है वो बैकलिंक आप कैसे बनाओगे, वो भी फ्री में Blogger के लिए। आई बटन पे एक वीडियो आ रहा होगा जहां पे क्लिक करके आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आप आई बटन वाला वीडियो नहीं देखना चाहते तो यूट्यूब के ऊपर आइए, आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है बैकलिंक Blogger, उसके बाद आपको डालना है PC Grabber. उसके बाद जैसे गाइस आप लोग सर्च के ऊपर क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पर दिखने के लिए मिल जाएंगे, ये देखिए जेन्युइन Blogger बैकलिंक। और वैसे भी मैंने आई बटन पे आपको दे दी है, तो इस वीडियो को आप लोग चेक कर सकते हैं कैसे आप Blogger के लिए हाई अथॉरिटी वाला बैकलिंक जनरेट कर सकते हैं। तो बैकलिंक बनाने से Google के जो क्राउलर हैं वो जब आपके पोस्ट के ऊपर आएंगे तो उनको लगेंगे इस पोस्ट के ऊपर बैकलिंक अच्छा खासा है, इसका मतलब ये पोस्ट कहीं ना कहीं लोगों के लिए वैल्यूएबल माना जाते हैं। तो इन सारे चीजों को आपको फॉलो करना है। और एक चीज मैं आपको टिप्स के तौर पर देना चाहता हूँ, देखो भाई, अगर आपने किसी भी तरीके से चैट जीपीटी या फिर कोई एआई टूल के द्वारा कोई पोस्ट बनाए हैं जिसके अंदर कोई वैल्यू नहीं है, तो Google उसको क्यों index करेंगे, क्योंकि उससे रिलेटेड और भी अच्छा खासा पोस्ट Google के ऊपर मौजूद है। Google हमेशा चाहते हैं कि आप कुछ नया करो, आप कुछ इस तरीके से बनाओ जो लोगों ने नहीं बताए। इस तौर पर मैं आपको एक एग्जाम्पल दे सकता हूँ। मानो आपके गली में तीन कपड़े के दुकान है, जहाँ पे एक नया दुकान खोले जाते हैं जिसके ऊपर उन तीनों से हटके कपड़े रखा जाते हैं। बहुत ही कमाल की क्वालिटी है, बहुत ही कमाल के स्टाइल है। तो उस केस पर आप कहाँ पे जाओगे कपड़े खरीदने के लिए। और सबसे बड़ी चीज, अगर वो नए दुकानदार बहुत ही अच्छी सर्विस और अच्छे क्वालिटी प्रोवाइड करते हैं तो, तो ऐसी चीज Blogger के ऊपर भी है। हजारों Blogger है, उनमें से आपको बेहतर होना है। सच कहूँ तो ब्लॉगिंग के ऊपर बहुत सारा पैसा आप कमा सकते हो अगर आप सही राह पे सही तरीके से Google के पॉलिसी को फॉलो करके हर एक चीज को अंजाम देते हो, हर एक पोस्ट बनाते हो, तो आपको रिजल्ट दिखने में उतना देर नहीं लगेंगे। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है, यहाँ पे आप लोग दे सकते हैं दिन में कितना कितना हमें पेज व्यू मिल रहा है। पोस्ट की बात करोगे बस सात ही पोस्ट है। और सबसे कमाल की बात यहाँ पर देखोगे हमें जितना भी ट्रैफिक मिल रहा है वो Google से मिल रहा है मेरे भाई। और अगर आप सही तरीके से फॉलो करना चाहते हैं उसके लिए भाई ये PC Grabber जो चैनल है ये आपके लिए बनाए गए हैं। हम अपने आठ साल के यूट्यूब और ब्लॉगिंग एक्सपीरियंस को इकट्ठे करके जितने भी हमने सीखे हैं, जितने भी एरर के बारे में देखे हैं, जितने भी फिक्स किए हैं, वो सारे के सारे चीज एज it is share करता हूँ। और मैं कभी दावा नहीं करता कि मैं जो भी बताता हूँ वो हंड्रेड परसेंट सच है। मैं हमेशा ये बताता हूँ मैंने जितना एक्सपीरियंस किए हैं वो ही बताते हैं। इससे क्या होते हैं, जो जीरो से शुरुआत कर रहे हैं, जो बिगिनर हैं, उनके लिए बहुत मदद हो जाते हैं। तो आप भी हमें सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लेना। PC Grabber टीम कभी भी आपसे आपके personal information like OTP, email address, bank details कुछ नहीं मांगते हैं। तो ऐसे चीज कभी भी हमारे वीडियो के कमेंट पे या फिर ईमेल पे मत डाला करिए। और मैं जानता हूँ वीडियो थोड़ा हमारा लंबा हो जाते हैं क्योंकि आप लोगों के जितने भी डाउट है एक एक टॉपिक को लेकर हम 100% उसको क्लियर करने की कोशिश करते हैं।